हेलो दोस्तों फाइनली टिक टोक इंडिया में बैन हो चुका है लेकिन यहां पर कुछ लोग यह सोच रहे हैं इंडिया में यदि टिक टोक बैन हो चुका है तो प्ले स्टोर से रिमूब क्यों नहीं किया गया यदि प्ले स्टोर से भी रिमूब कर दिया गया है तो हमारे चैनल पर पहले बारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले इंदियन गरुमेंट ने यहां पर फैसला लिया है कि टिक टोक के स्थाथ साथ 59 एप्स को इंदिया में बैन कर दिया जाए और फाइनली 59 एप्स भी प्लेश्चोर पर देखने को नहीं मिलेंगे साइध में जब वीडियो में सूट कर रहा हूं यहां पर यहां पर यहां पर वर्क करेगा यहां अभी जो यूज कर देंगे तो डाउनलोड करने में प्रोब्लम हो सकता है तो फिर भी यहां चाहते हैं तो तो VPN server के द्वारा TikTok application यूच कर सकते हैं कुछ लोग यह जानना चाह रहा है इंडिया में TikTok application के क्यों बैंड किया गया इंडिया में TikTok application को बैंड करने का दो में रिजन हो सकता है नमबर वन लद्दाग में इंडिया और चाइना के बीच में जो लराई हुए थे तो हमारे देश के 20 जवान सहीद हो गये थे लोग के लिए काफी बुरी ख़बर था यह में रिजन है और यह ज़रूरी भी था क्यों इसमें जो हमारे प्रेशनल डाटा को यहां पर लिख कर रहा था जैसे TikTok application आप इंस्टॉल करते हैं तो यहां पर आपको केमरा का प्रिमेशन मांगता है फौन का प्रिमेशन मांगता है यानि कि आप लोग यहां पर एलाउ कर देते हैं तो यह हम लोग के लिए खत्रा भी थ तो सही हुआ हमारे इंडिया में चाइनेज एप इस्तमाल कर रहे थे वह बैन हो चुका है तो फिर क्या करेंगे कौन सी एप बेस्ट एप है जो हम यूज कर सकते हैं तो यहां पर आपको दो application देखने को मिल जाएंगे जो इंडियन एप है तिक टॉक application की इस तरह ही है तो यहां पर मैं number one के बाद करता हूं तो रोपोसो एप है और second number में चीनगारी एप है और रोपोसो एप कैसे चीनगारी एप को कैसे यूज करना है यदि आप जानना चाहते हैं तो comment box में बता देना इस टॉपिक्स पर भी वीडियो आपको देखने को मिल जाएंगे तो तो द देना